Hello everyone, you are watching serial Siyapaa, जहां पे मिलती है शो से जुड़ी एक्सक्लूसिव अपडेट। बात करते हैं आप सभी की favourite TV serial teri meri doriyaann के अमेजिंग लेटेस्ट एपिसोड की। तो आखिर शो में क्या कुछ खास दिखाया जाएगा, चलिए आपको बताते हैं। शो की शुरुआत होती है कियारा के साथ, जो जसलीन से कहती है आपने मुझे क्यों नहीं बताया ये सब कुछ हो रहा है घर में पहले। जसलीन कहती है कियारा से कि मैं तुम्हें कोई स्ट्रेस नहीं देना चाहती थी और मैं तो बल्कि तुम्हें सरप्राइज़ देना चाहती थी। कियारा कहती है कम ऑन मॉम, मैं सच में बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड हूँ, आपने मुझे सरप्राइज़ बहुत अच्छा दिया है। कियारा यहाँ पर गिफ्ट देती है जसलीन को, जो वो उसके लिए ख़रीद कर लाई होती है। जसलीन कियारा से कहती है जाओ जाकर के रेडी हो जाओ, पार्टी में चलते हैं। कियारा कहती है कि माँ मुझे जेट लैग फील हो रहा है, आप क्यों ना Sirat भाभी को अपने साथ ले जाओ। जसलीन मान जाती है। जसलीन यहाँ Sirat से कहती है कि चलो जाकर के रेडी हो जाओ, हम बाहर जा रहे हैं पार्टी के लिए। Sirat मान जाती है। यहाँ पर Angad कमेंट करता है Sahiba के ऊपर, उससे कहता है कि जाओ तुम्हें तो जाकर के मिस्टर बरार के साथ सेलिब्रेशन करना चाहिए, यही तो चाहती थी ना तुम, जो तुम चाहती थी वो हो गया। Sahiba Angad से कहती है तुम कहाँ जा रहे हो Angad? Angad तभी कमेंट करता है, वहाँ से चला जाता है। इंदर वहाँ आता है, Sahiba को thanks कहता है क्योंकि उसी की वजह से उसे आज सिमरन मिली और वो उसे माफ़ी मांगता है क्योंकि उसकी वजह से Angad और Sahiba का जो रिश्ता है वो काफ़ी ज़्यादा मुसीबत मुश्किल में पड़ रहा है। जसलीन अपने फ्रेंड्स को आता देखती है और तभी यहाँ जसलीन के फ्रेंड्स Sirat पर कमेंट करते हैं। बाद में जसलीन अपने दोस्तों को ज्वाइन करती है। जसलीन के फ्रेंड सजेस्ट करते हैं कि हमें किसी एक फ्रेंड के घर जाकर के हाउस पार्टी करनी चाहिए घर जाने के पहले। जसलीन मान जाती है। जसलीन Sirat से कहती है तुम एंजॉय करो, हम अभी आते हैं, और Sirat मान जाती है। यहाँ पर Angad वीर से कहता है कि क्या हो गया है तुम्हें, इतना म्यूज़िक क्यों चला रहे हो। वीर रिमाइंड कराता है Angad को कि ये तो आपका फेवरेट सॉन्ग है ना पाजी, इसलिए मैं चला रहा हूँ ताकि आपका मूड बेटर हो जाए। और Angad वीर को चलाने के लिए कह देता है सॉन्ग लाउड वॉइस में। यहाँ पर एक इंसान आता है, एक शख्स आता है Sirat के पास और उससे कहता है कि क्या तुम मेरे साथ डांस करोगी। Sirat कहती है कि नहीं, मैं अपने पार्टनर का वेट कर रही हूँ। Angad को तभी यहाँ से कॉल आती है Sirat से। Sirat यहाँ पर Angad से बात करने लगती है बहुत ही अजीब से हालत में। Angad Sirat से कहता है कि सुनो तुम कहाँ हो। Sirat Angad से कहती है मैं रॉयल गार्डन में हूँ, यहाँ पर जसलीन मैम मुझे लाइन थी पार्टी के लिए, लेकिन वो अपने दोस्तों के साथ चली गई हैं और मैं अकेली हूँ। तभी एक इंसान आता है वहाँ पर और वो Sirat को छेड़ने लगता है। Angad Sirat से कहता है कि तुम मुझे अपनी लाइव लोकेशन भेजो, मैं वहाँ आ रहा हूँ। Sirat कहती है कि ठीक है। मनवीर यहाँ देखती है कि Angad घर से जा रहा है और मनवीर डिसाइड करती है कि वो कुछ करेगी Sahiba को सबक सिखाने के लिए। मनवीर यहाँ Darji और बेबे के पास पहुँच जाती है और कहती है कि देखिए इंदर जो सिमरन के अडॉप्शन के लिए ये सब ड्रामा कर रहे हैं, इसमें Sahiba का उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट है। मनवीर यहाँ कहती है कि आप बेबे और Darji Sahiba से बात कीजिए और Darji मान जाते हैं। तभी यहाँ दिखाया जाएगा कि Angad रॉयल गार्डन आ जाता है और वो Sirat को वहाँ से ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन Sirat तब तक यहाँ शराब पी चुकी होती है और वो नशे के हाल में Angad से पूछती है कि क्या तुम मेरे लिए यहाँ आए हो, ऐसी ही उल्टी सीधी बातें करती है। Sahiba यहाँ Darji से कहती है कि जी आपने मुझे यहाँ क्यों बुलाया। अकाल कहते हैं Sahiba से कि इंदर इस वक्त सिर्फ तुम्हारी बात सुन रहा है। अकाल Sahiba से कहते हैं कि तुम इंदर को एडॉप्शन का आइडिया छोड़ने के लिए कहो। Sahiba कहती है Darji से और सिमरन का क्या। मनवीर तभी कमेंट करती है और कहती है कि सुनो लड़की, मैं तुम्हें अल्टीमेटम देती हूँ, इंदर उस लड़की को अडॉप्ट नहीं करेंगे, उन्हें ये आइडिया छोड़ना पड़ेगा, अदरवाइज़ मैं इंदर को तलाक दे दूंगी। मनवीर ये कहकर के वहाँ से चली जाती है। अकाल ये देखते हैं और Sahiba को ऑर्डर करते हैं कि जो तुम्हें करना है लड़की तुम करो, लेकिन सिमरन यहाँ पर अडॉप्ट होकर के घर आएगी ऐसा आइडिया छोड़ दो, तुम्हारे पास कल सुबह तक का टाइम है, अदरवाइज़ मनवीर डिवोर्स साइन कर देगी और फाइल भी कर देगी केस। यहाँ Sahiba एक बार फिर से मुश्किल में फंस जाती है। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में, जिसमें देखना होगा बेहद इंटरेस्टिंग कि अब Sahiba क्या करने वाली है। फिलहाल तो ऐसी एक्सक्लूसिव अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Hello everyone, you are watching serial siyapaa, जहां पे मिलती है शो से जुड़ी एक्सक्लूसिव अपडेट। बात करते हैं आप सभी की favourite TV serial teri meri doriyaann के अमेजिंग लेटेस्ट एपिसोड की। तो आखिर शो में क्या कुछ खास दिखाया जाएगा, चलिए आपको बताते हैं। शो की शुरुआत होती है कियारा के साथ, जो जसलीन से कहती है आपने मुझे क्यों नहीं बताया ये सब कुछ हो रहा है घर में पहले। जसलीन कहती है कियारा से कि मैं तुम्हें कोई स्ट्रेस नहीं देना चाहती थी और मैं तो बल्कि तुम्हें सरप्राइज़ देना चाहती थी। कियारा कहती है कम ऑन मॉम, मैं सच में बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड हूँ, आपने मुझे सरप्राइज़ बहुत अच्छा दिया है। कियारा यहाँ पर गिफ्ट देती है जसलीन को जो वो उसके लिए ख़रीद कर लाई होती है। जसलीन कियारा से कहती है जाओ जाकर के रेडी हो जाओ, पार्टी में चलते हैं। कियारा कहती है कि माँ मुझे जेट लैग फील हो रहा है, आप क्यों ना Sirat भाभी को अपने साथ ले जाओ। जसलीन मान।